हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग सूजी के लड्डू बनाएँगे जो खाने में काफ़ी अधिक स्वादिष्ट लगते हैं। ये कब सबको काफ़ी पसंद आते हैं। इनको बनाने में ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं लगता। कम समय में ये हमारे लड्डू बन के तैयार हो जाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने सूजी ली है, ढाई सौ ग्राम मैंने सूजी ली है। अब हम इसमें दो चम्मच मलाई लेंगे और दूध डाल के हम लोग इसका एक डो लगाएँगे। डो थोड़ा हम लोग नरम ही लगाएँगे क्योंकि सूजी हमारी फूल जाती है। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हम लोग इसका एक डो लगा लेंगे। ये लड्डू खाने में काफ़ी अधिक स्वादिष्ट लगते हैं। देखिए, डो हमारा लग के तैयार है। डो हमने थोड़ा नरम ही लगाया है। दस मिनट के लिए हम लोग इसे रेस्ट के लिए रख देंगे। दस मिनट हो चुके हैं, हम डो को देखते हैं अब। देखिए, डो हमारा थोड़ा टाइट हो चुका क्योंकि सूजी थोड़ी फूल जाती है। अब हम इसकी छोटी छोटी लोया सी बना के हम लोग इसे तेल के अंदर फ्राई कर लेंगे। इस तरीके से हम लोग इसे कर लेंगे हमारी सूजी की थोड़ी थोड़ी लोइयाँ लेके। आप कोई सी भी शेप दे के इन्हें फ्राई कर सकते हैं। मैंने इस तरीके से इन्हें छोटी छोटी पूरियों की तरह बना लिया है। ये मैंने घी लिया है। मीडियम फ्लेम पे हम लोग इसे फ्राई करेंगे घी के अंदर। गैस की फ्लेम हम लोग मीडियम ही रखेंगे क्योंकि तभी हमारे लड्डू स्वादिष्ट बनेंगे। अब हम इसे दूसरी साइड भी सेक लेंगे इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सिक्के हमारे तैयार है। अब हम छोटे छोटे टुकड़ों में करके इसका एक पाउडर सा बना लेंगे ग्राइंडर जार के अंदर। ये देखिए इस तरीके से हम लोगों ने इसका एक पाउडर बना लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक बर्तन के अंदर। ये मैंने दो चम्मच देसी घी लिया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे जिसमें मैंने बादाम डाले हैं, पिस्ता डालूँगी और किशमिश डालेंगे। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद है वो आप डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। अब हमने जो सूजी का पाउडर तैयार किया था उसको हम लोग पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे सेकेंगे। एक चम्मच मैं इसके अंदर कोकोनट पाउडर डाल रही हूँ, बड़ा इलायची डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। कोकोनट पाउडर अगर आप डालना चाहो तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। इसके बगैर भी लड्डू काफ़ी टेस्टी बनेंगे। अब हम इसमें शुगर डालेंगे।
देखिए, ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। गैस की फ्लेम हम लोग मीडियम ही रखेंगे। अब हम इसमें शुगर डालेंगे। ये मैंने तीन बड़े चम्मच शुगर के लिए हैं। मीठा आप लोग अपने स्वाद के अनुसार भी इसके अंदर डाल सकते हैं। अगर ज़्यादा मीठा खा सकते हैं तो एक चम्मच और इसकी क्वांटिटी बढ़ा देना। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम हम लोग मीडियम ही रखेंगे। देखिए फ्रेंड्स, सूजी के लड्डू हमारे बन के एकदम तैयार हैं। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब हम सूजी के लड्डू बनाते हैं। इस तरीके से हम लोग लड्डू बनाएँगे। ये लड्डू खाने में काफ़ी अधिक स्वादिष्ट लगते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस तरीके से हम लोग हमारे सूजी के लड्डू बना लेंगे। कोई भी फेस्टिवल हो या मीठा खाने को मन करे तो आप इसे घर पर ही आसानी से बना सकते हैं। ये खाने में काफ़ी अधिक स्वादिष्ट भी लगते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारे सूजी के लड्डू बनके एकदम तैयार हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, कमेंट में ज़रूर बताना आपको सूजी के लड्डू कैसे लगे। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन ज़रूर दबाना ताकि मेरी हर वीडियो आप तक ज़रूर पहुँचे।